दोस्तो आपने देखा होगा street light जो लगी होई होती है खंबे पर वो auto switch जिनके अंदर होता है जिसको हम LDR switch भी बोलते हैं और auto sensor switch भी इसको बोलते हैं तो दोस्तो इसको किस तरह आप बना सकते हैं मातर तीन component की मदश से तो दोस्तो इसके लिए आपको क्या क्या चाहिएगा आ इसके अलावा complete मैं आपको इसको बना कर दिखाऊंगा और इसको चला कर भी दिखाऊंगा तो दोस्तो आईए शिरू करते हैं वीडियो तो दोस्तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं 330 K का resistance है एक LDR switch है और इसके अलावा BT 136 transistor है तीनों की मदश से आप इसको बना सकते हैं switch को और इसके connection इस तरह आउंगे आप देख सकते हैं 1st pin से last pin LDR switch लगेगा और 1st pin में से resistance घूम कर इसमें जाएगा और आपको जो तार लगाने है holder में वो एक तार direct लगेगा एक तार मतलब holder में लग जाएगा एक दूसरा light में लग जाएगा मतलब यह series बन जाएगी उसकी और यह switch की तरह काम करेगा जैसे हम switch में तार लगाते हैं उस तरीके से काम करेगा तो एक तार इसके बीच की पिन भी लगेगा यहां पर और दूसरा LDR और इसके transistor की पिन पर यहां पर लगेगा और यह series में single तार चला जाएगा यह switch का काम कर करेगा अब दोस्तों हम इसमें holder लगा देते हैं आप देख सकते हैं किस तरह हमने इसमें holder लगा इस तरह इसमें लग जाएगा एक तार तो इसका डायरेक्ट ब्लेक वाला और दूसरा तार इसका यह LDR में गोंकर जा रहा है अब हम अब यह काम कर रहा है जैसे हम इस पर र रोशनी इसके उपर आती है और यह तुरंत बंद हो जाता है इसी तरह यह धूप में काम करेगा अच्छलास कोई प्रोब्लम नहीं है आप भी इसको बना सकते हैं और बाहर लगा सकते हैं अच्छे से काम कर रहा है कोई प्रेशानी नहीं है अगर फिर भी आपको समझ भी नहीं आता है तो कमेंट करें हम आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे तो दोस्तो आपने देखा मैंने आपको ओटो स्विच बना कर दिखाया यह धूप में ओटोमेटिक बंद हो जाता है और जैसे ही अंदेरा होता है तो अपने आप यह चालो हो जाता है तो दोस्तो आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें शेयर करें अगर सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नई टोपिक के साथ तब तक लिए बाई बाई टेक केर